हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको plazo pent की कंप्लीट कटिंग और stitching करना बताऊंगी बहुत ही आसान तरीके से। और इस वीडियो में ये भी बताऊंगी कि हमारे आसन में झोल क्यों आता है, तो इस समस्या का समाधान भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। बिना स्किप किए हुए पूरे वीडियो को देखिएगा। तो चलिए हम आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, पैंट की कटिंग करने के लिए मैंने यहाँ पर फैब्रिक को डबल फोल्ड करके बिछाया है और ये फैब्रिक की अर्ज वाली साइड है और ये लंबाई वाली साइड है। तो हम यहाँ पर पैंट की कटिंग अर्ज वाली साइड से करेंगे क्योंकि हमारे यहाँ पर फैब्रिक अर्ज में ज़्यादा है, तो हमारे यहाँ पर पैंट की कटिंग आराम से हो सकती है। तो इस तरीके से कटिंग करने से हमारे यहाँ पर कपड़ा भी वेस्ट नहीं जाएगा। अब हम यहाँ से इसकी नोर को कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर इसकी नोर को कट कर लिया है, ये हमारे किसी काम की नहीं रहेगी। तो अब हम यहाँ से पैंट की रेडी लेंथ लेंगे। तो जितनी भी हमारी रेडी लेंथ रहेगी उसमें हमें एक इंच माइनस करना होगा क्योंकि हम यहाँ पर बेल्ट अलग से अटैच करेंगे। कि हमारी यहाँ पर पैंट की रेडी लेंथ है सैंतीस इंच, तो हम यहाँ पर एक इंच माइनस करेंगे तो छत्तीस इंच पर मार्किंग करेंगे और दो इंच हम नीचे की पट्टी फोल्ड करने के लिए एक्स्ट्रा लेंगे। तो हमने यहाँ पर फैब्रिक को डबल फोल्ड करके बिछाया है और यहाँ पर हम इसी तरह से ये मार्किंग और कर लेंगे और इन दोनों निशानों को हम इस तरह से सीधा मिला लेंगे। से हमने यहाँ पर पैंट की लेंथ तो ले ली है। अब हम यहाँ से पैंट की कमर लेंगे। तो हमारे यहाँ पर जितना भी हिप साइज़ होता है उसे हमें फोर से डिवाइड करना होता है। तो हमारे यहाँ पर हिप साइज़ है चालीस इंच, तो फोर से डिवाइड करेंगे तो दस इंच और एक इंच हम सिलाई मार्जिन के लिए लेंगे और एक इंच हम प्लेट्स के लिए लेंगे। तो हम यहाँ पर बारह इंच पर ये मार्किंग करेंगे। इस तरह से हमने यहाँ पर ये बारह इंच पर मार्किंग कर ली है। हम यहाँ से हिप साइज़ लेंगे तो हिप साइज़ को भी हमें फोर से डिवाइड करना होगा। तो हमारी हिप साइज़ है यहाँ पर चालीस इंच, तो फोर से डिवाइड करेंगे तो दस इंच और दो इंच हम यहाँ पर एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ पर भी हम बारह इंच पर यह मार्किंग करेंगे। यहाँ से हम दो इंच पर मार्किंग करेंगे और इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और एक इंच पर इस तरह से मार्किंग करेंगे और राउंड शेप ड्रॉ करेंगे आसन की गोलाई के लिए। अब हम यहाँ से बॉटम पार्ट निकालेंगे तो हम इस तरह से दो इंच एक्स्ट्रा लेते हुए इंच टेप को रखेंगे और इसका सेंटर निकालेंगे। तो ये हमारे यहाँ पर चौदह इंच आया, तो चौदह का हाफ करेंगे तो सात इंच। तो इस तरह से हमारे यहाँ पर बॉटम पार्ट सात इंच का आएगा। तो हम यहाँ से इस तरह से नीचे की साइड में सात इंच पर मार्किंग करेंगे।
इस तरह से हमने यहाँ पर ये मार्किंग कर ली। अब हमारा यहाँ पर बॉटम पार्ट रहेगा। अब हमारा बॉटम पार्ट है बारह इंच तो बारह का हाफ़ करेंगे तो छः इंच और छः का हाफ़ करेंगे तो तीन इंच तो हम इस साइड में मार्किंग करेंगे और तीन इंच इस साइड में मार्किंग करेंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर ये तीन मार्किंग कर ली। अब हम यहाँ से इस तरह से हल्की गोलाई देते हुए इन निशानों को मिला लेंगे और इस साइड में से भी इस तरह से हम यहाँ से बॉटम पार्ट को मिला लेंगे। ये हमने यहाँ पर फ्रंट पार्ट की तो मार्किंग कर ली है। मैं आपको एक बार और समझा देती हूँ कि ये हमने किस तरह से मार्किंग की है। जितनी भी हमारी पैंट की रेडी लेंथ होती है, उसमें हमें एक इंच माइनस करना होता है क्योंकि हम ऊपर की साइड में बेल्ट अलग से अटैच करेंगे और दो इंच हम नीचे की पट्टी फोल्ड करने के लिए एक्स्ट्रा लेते हैं। तो इस तरह से हमने यहाँ पर रेडी लेंथ ले ली है और यहाँ से हम कमर का मेज़रमेंट हिप साइज़ के हिसाब से लेते हैं। तो जितना भी हमारा हिप साइज़ होता है उसे हमें फोर से डिवाइड करना होता है और उसमें हमें दो इंच प्लस करना होता है एक इंच सिलाई मार्जिन के लिए और एक इंच प्लेट्स के लिए। तो इस तरह से हमने यहाँ पर बारह इंच पर मार्किंग की थी। आसन की लंबाई हम हिप साइज़ के हिसाब से लेते हैं। जितना भी हमारा हिप साइज़ होता है उसे हमें फोर से डिवाइड करना होता है और उसमें हमें दो इंच प्लस कर लेना होता है। तो हमने यहाँ पर बारह इंच पर मार्किंग की थी और यहाँ से हमने दो इंच एक्स्ट्रा लिया था और इस तरह से हमने यहाँ पर आसन की गोलाई ड्रॉ कर ली थी और यहाँ से हम बॉटम पार्ट का सेंटर निकालते हैं। तो हमारे यहाँ पर बॉटम पार्ट का सेंटर सात इंच आया है और हम नीचे की साइड में सात इंच पर ये मार्किंग कर ली थी और यहाँ से हम बॉटम पार्ट हमारा बारह इंच था तो हमने बारह का हाफ़ किया तो छः और तो छः का हाफ़ करेंगे तो तीन इंच हम इस साइड में लेंगे और तीन इंच हम इस साइड में लेंगे और यहाँ से हमने इस तरह से हल्की गोलाई देते हुए पैंट की शेप ड्रॉ कर ली है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर फ्रंट पार्ट की मार्किंग कर ली है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर फ्रंट पार्ट की कटिंग कर ली है। अब हम बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो हम बैक पार्ट की मार्किंग यहाँ से करेंगे। हम ऊपर की साइड में दो इंच पर ये मार्किंग करेंगे। तो इस तरह से हम एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट को रखेंगे। हमने जो ये दो इंच पर मार्किंग की थी उसके बराबर में हम फ्रंट पार्ट को रखेंगे इस तरह से। इस तरह से हमने यहाँ पर फ्रंट पार्ट को रख लिया है और बैक पार्ट हमारे यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा रहेगा। तो इस तरह से हम यहाँ पर भी दो इंच पर यह मार्किंग करेंगे और इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। हमारा यहाँ पर बैक पार्ट दो इंच एक्स्ट्रा रहेगा तो हम यहाँ पर दो दो इंच पर यह मार्किंग करेंगे।
अब हम इन मार्किंग को इस तरह से मिला लेंगे और यहाँ से हम आसन की गोलाई ड्रॉ करेंगे।
देखिए बैक पार्ट बॉटम की साइड में से तो बराबर में रहेगा लंबाई में, और हमने यहाँ पर आसन की साइड में से दो इंच एक्स्ट्रा लिया है बैक पार्ट को। अब हम यहाँ से फ्रंट पार्ट की साइड में से इस तरह से तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। हमने यहाँ पर बैक पार्ट में दो इंच एक्स्ट्रा लिया है आसन की साइड में से, ताकि आसन में खिंचाव ना आए। इस तरह से हमने यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा लिया है और इसी तरह से हमने यहाँ पर बैक पार्ट को दो दो इंच पर एक्स्ट्रा लेते हुए बैक पार्ट की मार्किंग कर ली है। अगर हम यहाँ पर आसन की साइड में से दो इंच एक्स्ट्रा नहीं बढ़ाते तो हमारे यहाँ पर आसन में खिंचाव आता। हमारे यहाँ पर आसन में खिंचाव ना आए, इसलिए हमने यहाँ पर बैक पार्ट में दो इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो हमने यहाँ पर बैक पार्ट की मार्किंग कर ली है। कटिंग कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर बैक पार्ट की भी कटिंग कर ली है। हमारे यहाँ पर दोनों पार्ट्स की कटिंग हो गई है। अब हम पॉकेट की कटिंग करेंगे। तो पॉकेट की कटिंग करने के लिए मैंने यहाँ पर यह फैब्रिक लिया है। हमारे यहाँ पर पॉकेट की लेंथ रहेगी चौदह इंच और चौड़ाई रखेंगे हम छः इंच। तो इस तरह से हम यहाँ पर चौकोर बॉक्स बनाएंगे और यहाँ से हम हल्की राउंड शेप ड्रॉ करेंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर पॉकेट की मार्किंग कर ली है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर पॉकेट की कटिंग भी कर ली है। तो हमारे यहाँ पर पैंट की कटिंग कंप्लीट हो जाती है। अब हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट में टक्स पॉइंट की मार्किंग करेंगे। तो हम यहाँ पर बी सेंटर में मार्किंग करेंगे और टक्स पॉइंट की लेंथ रखेंगे हम चार इंच और यहाँ से हम चौड़ाई रखेंगे एक इंच। तो इस तरह से हम यहाँ पर हाफ हाफ इंच पर मार्किंग करते हुए इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हम इन यहाँ पर एक कट लगा लेंगे। इस मार्किंग को हम दूसरी साइड में भी कर लेंगे। तो यहाँ पर हम फ्रंट पार्ट को बराबर में मिलाते हुए आसन की सिलाई लगाएंगे। तो ये सिलाई हम यहाँ पर डबल सिलाई लगा लेंगे। तो ये सिलाई लगाने के बाद में हम यहाँ पर टक्स पॉइंट की सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर टक्स पॉइंट की सिलाई कर लेंगे। इसी तरह से हम यहाँ पर दोनों साइड के टक्स पॉइंट की सिलाई लगा लेंगे। अब हम यहाँ पर पॉकेट अटैच करेंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट को सीधी साइड में रखेंगे और यहाँ पर हम राइट साइड की तरफ हमें पॉकेट को इस तरह से ऊपर की साइड में रखेंगे और यहाँ पर हम दो इंच पर मार्किंग करेंगे और यहाँ से हम साढ़े पाँच इंच पर एक मार्किंग करेंगे और इस तरह से हम एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे हाफ इंच छोड़ते हुए। अब हम यहाँ पर ये जो हमने ये सीधी लाइन ड्रॉ की थी यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है।
तो इस तरह से हम यहाँ पर इस लाइन पर ही हम सिलाई लगाएंगे। अब हमने ये सिलाई लगा ली है। अब हम यहाँ पर कट लगाएंगे कॉर्नर पर। तो इस तरह से हम यहाँ पर ये कट लगा लेंगे। अब हम पॉकेट को इस तरह से नीचे की साइड में करेंगे और यहाँ से अच्छी तरह से सेट करते हुए यहाँ पर हम एक फिनिशिंग की सिलाई और लगाएंगे। हमारा पॉकेट यहाँ पर नीचे की साइड में आ गया है। अब हम यहाँ पर एक फिनिशिंग की सिलाई लगाएंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर फिनिशिंग की सिलाई लगा ली है। अब हम पैंट को इस तरह से पलटेंगे और हम यहाँ पर पॉकेट को बीच सेंटर में से पकड़ेंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर इसे डबल फोल्ड कर लेंगे और यहाँ से हम कॉर्नर से एक सिलाई लगाएंगे इस तरह से बराबर में मिलाते हुए राउंड में हम ये सिलाई लगा लेंगे। और ये सिलाई लगाने के बाद में हम पॉकेट को इस तरह से करेंगे और यहाँ से हम पॉकेट को सीधा कर लेंगे। इस तरह से हमने यहाँ पर पॉकेट को सीधा कर लिया है, ये आप देख सकते हो। अब हम पॉकेट को इस तरह से, ये पॉकेट हमारे यहाँ पर नीचे की साइड में चला गया है, उल्टी साइड में। अब हम यहाँ से इस तरह से इन कॉर्नर को मिलाएंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। नीचे की साइड में लगाएंगे एक डेढ़ इंच और ऊपर की साइड में इस तरह से दो इंच पर। तो हम यहाँ पर ये सिलाई हमें इसी हिसाब से लगानी है कि हमारे यहाँ पर पॉकेट बंद ना हो जाए। तो हम यहाँ पर पॉकेट का ध्यान रखते हुए हमें यह सिलाई लगानी है। इस तरह से हम हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए ये सिलाई लगाएंगे। तो देखिए हमने ये सिलाई लगा ली है। तो इस तरह से हमारे यहाँ पर पॉकेट लगकर तैयार हो गया है। तो देख सकते हो आप। तो देखिए गाइस हमारे यहाँ पर पॉकेट लगकर कंप्लीट हो गया है।
अब हम यहाँ पर बेल्ट अटैच करेंगे। तो मैंने यहाँ पर बेल्ट अटैच करने के लिए ये चार इंच चौड़ी पट्टी कट की है और इस पट्टी को हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट के अटैच करेंगे। तो इस तरह से हम इस पट्टी को नीचे की साइड में रखेंगे और पॉकेट को भी हम इस तरह से बराबर में मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे। और ये सिलाई लगाने के बाद में हम यहाँ पर इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से हमारे यहाँ पर फ्रंट पार्ट का बेल्ट लगकर तैयार हो जाएगा। कि हमने यहाँ पर फ्रंट पार्ट के बेल्ट को अटैच कर लिया है। अब हम बैक पार्ट तैयार करेंगे। तो हम यहाँ पर आसन की सिलाई लगाएंगे। इस तरह से हम यहाँ पर डबल सिलाई लगा लेंगे और ये सिलाई लगाने के बाद में हम बैक पार्ट में भी बेल्ट अटैच करेंगे। तो ये मैंने यहाँ पर चार इंच चौड़ी ये पट्टी कट की है। हम इस पट्टी को इस तरह से बैक पार्ट के नीचे की साइड में रखेंगे। बैक पार्ट के ऊपर की साइड में राइट साइड है और नीचे की उल्टी साइड है, तो हम यहाँ पर उल्टी साइड में इस बेल्ट को रखेंगे और इस तरह से हम फोल्ड करते हुए यहाँ पर बेल्ट तैयार करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर बैक पार्ट में भी बेल्ट को अटैच कर लिया है। अब हम यहाँ पर इलास्टिक अटैच करेंगे। तो हमारी जितनी भी कमर है उसका हमें हाफ करना है। तो कमर है बत्तीस इंच, तो बत्तीस का हाफ करेंगे तो सोलह इंच और तीन इंच हम माइनस करेंगे तो हम यहाँ पर तेरह इंच का यह इलास्टिक कट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर यह तेरह इंच लंबाई का इलास्टिक कट कर लिया है। अब हम इस इलास्टिक को बेल्ट में अटैच करेंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर पिन की मदद से इलास्टिक को बेल्ट में अटैच कर लेंगे। इस तरह से इलास्टिक को अटैच करने के बाद में हम यहाँ पर साइड में सिलाई लगा लेंगे, दोनों साइड में। अब हम यहाँ पर ऊपर की साइड में एक सिलाई और लगा लेंगे इस तरह से इलास्टिक को खींचते हुए।
तो देखिए इस तरह से हमारे यहाँ पर बैक पार्ट में इलास्टिक अटैच हो गया है। अब हम यहाँ पर बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट को जॉइंट करेंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर बैक पार्ट के ऊपर फ्रंट पार्ट को रखेंगे और इस तरह से बराबर में मिलाते हुए सेट करेंगे। अब हम यहाँ पर फिटिंग की मार्किंग करेंगे। तो हमारे यहाँ पर दो इंच तो फोल्डिंग के लिए है और दो इंच हमें यहाँ पर साइड में कट लगाएँगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर ये मार्किंग कर ली है। अब हम यहाँ पर इस तरह से बराबर में सिलाई लगाकर इन दोनों को अटैच कर लेंगे। इसी तरह से हम दूसरी साइड में भी ये सिलाई लगाकर अटैच करेंगे। अब हम यहाँ से सिलाई लगाएंगे। तो ये हमारी पॉकेट वाली साइड है। तो इस तरह से हम यहाँ पर दोनों पार्ट्स को बराबर में रखेंगे और हमारे यहाँ पर पॉकेट का ध्यान रखते हुए हमें ये सिलाई लगानी है कि हमारे यहाँ पर पॉकेट बंद ना हो जाए। तो हम यहाँ पर पॉकेट को साइड में करते हुए यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। ये जो हमारा यहाँ पर हाफ इंच एक्स्ट्रा है वहाँ पर ही हमें ये सिलाई लेनी है, पॉकेट को बंद नहीं करना है। इस तरह से हमें यहाँ पर ध्यान रखते हुए ये सिलाई लगानी है। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर ये सिलाई लगा ली है और ये हमारा यहाँ पर पॉकेट भी बंद नहीं हुआ है। इस तरह से हमने यहाँ पर एकदम फिनिशिंग के साथ साइड की सिलाई लगा ली है। अब हम यहाँ पर बॉटम पार्ट को फोल्ड करेंगे। इस तरह से हमने यहाँ पर फोल्ड कर लिया है। अब हम यहाँ पर पैंट को सीधी साइड में करेंगे और इस तरह से हम यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा हमने जो नीचे की पट्टी फोल्ड करने के लिए लिया था उसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। इसी तरह से हम दूसरी साइड में भी ये सिलाई लगाएंगे। और ये सिलाई लगाने के बाद में हम इस तरह से बॉटम पार्ट को सीधा करेंगे। तो इस तरह से ये सिलाई लगाने के बाद में हमारे यहाँ पर ये सिलाई अंदर के साइड में चली जाएगी। एकदम फिनिशिंग के साथ हमारा यहाँ पर बॉटम पार्ट तैयार होगा। तो इस तरह से हम यहाँ पर एक बड़ी सिलाई लगा लेंगे। तो हम यहाँ पर तुरपाई करने के बाद में इसको खोल लेंगे। तो इस तरह से हमारे यहाँ पर बॉटम पार्ट तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पर आसन की साइड में से बराबर में मिलाते हुए साइड की सिलाई लगाएंगे।
तो देखिए गाइस, इस तरह से साइड की सिलाई करने के बाद में हमारे यहाँ पर पैंट की सिलाई कंप्लीट हो जाती है। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.